EPS पचानवे पेंशन, सबका साथ सबका विश्वास के दायरे में नहीं पेंशनर्स, एक हजार में गुजारते रहिए जिंदगी। केंद्र सरकार की नीतियों पर पेंशनर्स सोशल मीडिया पर सवाल उठा रहे हैं। सूचनाजी न्यूज़, छत्तीसगढ़। कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पंचानवे, एम्प्लॉय पेंशन स्कीम उन्नीस सौ पंचानवे। यह शब्द इस वक्त सुर्खियों में है। न्यूनतम पेंशन एक हजार रुपये से बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रुपये करने की आवाज़ बुलंद की जा रही है। कर्नाटक के बेंगलुरु के रहने वाले पेंशनर सत्यनारायण हेगड़े ने सरकार पर तंज कसते हुए भड़ास निकाली। लिखा, प्रधानमंत्री मोदी, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के दो बार के वादे के बावजूद उन्होंने और उनके श्रम एवं रोजगार मंत्री, minister of labour and employment ने जानबूझकर उन असहाय और गरीब पेंशन भोगियों को नजरअंदाज किया। पेंशनर्स प्रसिद्ध नारे सबका साथ सबका विश्वास के दायरे में नहीं आते। हेगड़े ने लिखा, प्रधानमंत्री मोदी के लिए पेंशन भोगी पेंशनर्स बोझ हैं और उन्हें तीसरे दर्जे के नागरिक के रूप में देखा जाता है और वे पाकिस्तान और अफगानिस्तान के लोगों से भी बदतर हैं, जिन्हें टनों गेहूं भेजा गया था, जबकि हमारे पेंशन भोगी अपनी सेवा के दौरान कड़ी मेहनत से अर्जित योगदान और अपर्याप्त चिकित्सा उपचार के बावजूद पर्याप्त उचित पेंशन के बिना मर रहे हैं। मोदी ने अपने किले को सुरक्षित रखने के लिए बहुत से पेंशन भोगी अपने साथ हुए अन्याय के लिए मोदी को कोसते हुए अंतिम सांस ले रहे हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने अपने किले को सुरक्षित रखने के लिए करदाता पेंशन भोगियों की कीमत पर सांसदों विधायकों को कई तरह की पेंशन सहित सभी तरह की सुविधाएं दी। नेताओं के हाथों में मोहरे के रूप में पेंशनर्स। भारत में लोकतंत्र केवल उन लोगों के लिए है, नेताओं, उन नेताओं के लिए जिनके पास एक तरह के अधिकार हैं और उन लोगों के लिए नहीं जिन्हें राजनीतिक नेताओं के हाथों में मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है, जो केवल आपातकाल के लायक हैं। जब सभी आम लोग सुरक्षित थे। आने वाले दिनों में हम इस मोदी सरकार के लिए बहुत सी नकारात्मक चीजें देखेंगे। सरकार ने EPS उन्नीस सौ पंचानवे में किया संशोधन, छह महीने से कम सर्विस करने वालों को भी मिलेगा withdrawal benefit. Employees pension scheme update, अब वैसे EPS मेंबर्स को भी विड्रॉल बेनिफिट का लाभ मिलेगा जो छह महीने से कम टेन्योर के लिए EPS में योगदान करते हैं।
Employees pension scheme, employee pension scheme, employees pension scheme में छह महीने से कम योगदान देने के बाद भी ईपीएस मेंबर्स, ईपीएस मेंबर्स पैसे निकाल सकेंगे। भारत सरकार ने employee pension scheme, employees pension scheme EPS उन्नीस सौ पंचानवे में संशोधन किया है, जिसके बाद छह महीने से कम के लिए योगदान करने के बाद भी सदस्य विड्रॉल बेनिफिट, विड्रॉल बेनिफिट का लाभ उठा सकेंगे। ईपीएस उन्नीस सौ पंचानवे में संशोधन के चलते वैसे सात लाख ईपीएस मेंबर्स को लाभ होगा जो कस से कम छह महीने के लिए ईपीएस में योगदान देने के नियम के बावजूद इससे कम अवधि के लिए योगदान देने के बाद स्कीम को बीच में छोड़ देते हैं। श्रम मंत्रालय ने बताया कि देश में लाखों ऐसे ईपीएस पचानवे स्कीम के सदस्य हैं जो पेंशन पाने के लिए 10 वर्ष तक लगातार स्कीम में योगदान करने के नियम के बावजूद बीच में ही स्कीम से बाहर आ जाते हैं। ऐसे सदस्यों को स्कीम के नियम के तहत पैसे निकालने का बेनिफिट दिया जाता है। वित्त वर्ष 2023 से 24 में 30 लाख विड्रॉल बेनिफिट के क्लेम को सेटल किया गया है। अभी तक विड्रॉल बेनिफिट के कैलकुलेशन के लिए सर्विस में पूरे किए गए वर्ष और उस वेतन के आधार पर तय किया जाता है जिस पर ईपीएस के लिए योगदान किया गया है। छह महीने या उससे अधिक समय तक योगदान करने वाले मेंबर्स ही इस विड्रॉल बेनिफिट का लाभ ले सकते थे। ऐसे में जो सदस्य छह महीने से कम समय तक योगदान करने के बाद स्कीम छोड़ देते हैं, उन्हें कोई विड्रॉल बेनिफिट नहीं मिलता था। इसके चलते कई लोगों के क्लेम के आवेदन को खारिज कर दिया जाता था। श्रम मंत्रालय के मुताबिक इसके चलते 2023 से 24 में 7 लाख विड्रॉल क्लेम के आवेदन को खारिज कर दिया गया, जिसमें छह महीने से कम समय के लिए ईपीएस पचानवे स्कीम में योगदान किया गया था। लेकिन सरकार के इस फैसले के बाद वैसे सभी ईपीएस सदस्य जो 14 जून 2024 तक अट्ठावन वर्ष की आयु के नहीं हुए हैं, वे भी पैसे निकालने के बेनिफिट के लिए हकदार हो जाएंगे। केंद्र सरकार ने टेबल डी को भी संशोधित किया है। अब से विड्रॉल बेनिफिट इस बात पर निर्भर करेगा कि सदस्य ने कितने महीने तक सर्विस किया है और वेतन पर कितना ईपीएस का योगदान किया जाता रहा है। इससे सदस्यों के विड्रॉल बेनिफिट को तर्कसंगत बनाने में मदद मिलेगी। इस संशोधन से 23 लाख से अधिक ईपीएस सदस्यों को लाभ होगा। इससे उचित विड्रॉल बेनिफिट को लाभ मिल सकेगा। उदाहरण के लिए, अगर कोई सदस्य पंद्रह हजार रुपये के मासिक वेतन पर दो साल पाँच महीने तक सर्विस करने के दौरान ईपीएस के लिए योगदान करता है तो पहले के नियम के मुताबिक उसे उनतीस हजार आठ सौ पचास रुपये विड्रॉल बेनिफिट मिलता, लेकिन नियमों में संशोधन के बाद छत्तीस हजार रुपये का निकासी लाभ मिलेगा।
ईपीएस में बड़ा बदलाव, अब नए आधार पर होगी पेंशन की गणना। केंद्रीय सिविल सेवा पेंशन नियमावली 2021 के तहत पेंशन योजना में संशोधन करते हुए नए कारक लागू किए गए हैं, जो सेवा के महीनों के आधार पर पेंशन की गणना करेंगे। यह संशोधन 14 जून 2024 से लागू हो गया है और इसका उद्देश्य पेंशन भोगियों को अधिक लाभ प्रदान करना है। पेंशन और पेंशन भोगी कल्याण विभाग ने किया अधिसूचित, जानिए नए नियम। 14 जून 2024 को केंद्रीय सिविल सेवा पेंशन नियमावली 2021 के तहत कर्मचारी पेंशन योजना 1995 में बड़े बदलाव किए गए हैं। नए संशोधन के तहत पेंशन की गणना के लिए नए कारक निर्धारित किए गए हैं, जो कर्मचारियों की सेवा अवधि के अनुसार लागू होंगे। संशोधन का उद्देश्य। इस संशोधन का मुख्य उद्देश्य पेंशन भोगियों को अधिक लाभ प्रदान करना और उनकी वित्तीय सुरक्षा को बढ़ाना है। नए नियमों के अनुसार अब कर्मचारियों की सेवा के महीनों के अनुसार पेंशन की राशि निर्धारित की जाएगी। टेबल डी में बदलाव। कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पंचानवे के टेबल डी में नए कारकों को शामिल किया गया है। ये कारक कर्मचारियों की सेवा के महीनों के आधार पर पेंशन की गणना करेंगे। सेवा के महीने मजदूरी का अनुपात दस दशमलव शून्य आठ, बीस दशमलव एक सात, तीस दशमलव दो पाँच, चालीस दशमलव तीन तीन, पचास दशमलव चार दो, साठ दशमलव पाँच एक, सत्तर दशमलव छः शून्य, अस्सी दशमलव छः आठ, नब्बे दशमलव सात सात, एक सौ दशमलव आठ पाँच, एक सौ दस दशमलव नौ चार, एक सौ इक्कीस दशमलव शून्य दो, एक सौ इकतीस दशमलव एक शून्य, एक सौ इकतालीस दशमलव एक आठ, एक सौ इक्यावन दशमलव दो छः, एक सौ इकसठ दशमलव तीन चार, एक सौ इकहत्तर दशमलव चार दो, एक सौ इक्यासी दशमलव पाँच एक, एक सौ इक्यानवे दशमलव पाँच नौ, दो सौ एक दशमलव छः सात, दो सौ ग्यारह दशमलव सात पाँच, दो सौ इक्कीस दशमलव आठ तीन, दो सौ इकतीस दशमलव नौ एक, दो सौ इकतालीस दशमलव नौ नौ, दो सौ बावन दशमलव शून्य सात, दो सौ बासठ दशमलव एक छः, दो सौ बहत्तर दशमलव दो चार, दो सौ बयासी दशमलव तीन दो, दो सौ बानवे दशमलव चार शून्य, तीन सौ दो दशमलव चार नौ, तीन सौ बारह दशमलव पाँच सात, तीन सौ बाईस दशमलव छः पाँच, तीन सौ बत्तीस दशमलव सात तीन, तीन सौ बयालीस दशमलव आठ दो, तीन सौ बावन दशमलव नौ शून्य, तीन सौ बासठ दशमलव नौ आठ, तीन सौ तिहत्तर दशमलव शून्य छः, तीन सौ तिरासी दशमलव एक पाँच, तीन सौ तिरानवे दशमलव दो तीन, चार सौ तीन दशमलव तीन दो। महत्वपूर्ण बिंदु। पेंशन की गणना अब सेवा के महीनों के अनुसार नए कारकों के आधार पर की जाएगी। 14 जून 2024 से ये नए नियम लागू हो गए हैं। इस संशोधन का उद्देश्य पेंशन भोगियों को बेहतर पेंशन लाभ प्रदान करना है। खुशखबरी, पेंशन धारकों की पेंशन में वृद्धि, एफएमए तीन हजार, कम्यूटेशन बहाली बारह साल, एक अतिरिक्त इंक्रीमेंट पर डॉप्ट का फाइनल आदेश जारी। डॉप्ट पेंशन भोगी संगठनों की मांग को लेकर एक बैठक नई दिल्ली विज्ञान भवन में आयोजित की गई थी। इस बैठक में पेंशन भोगी संगठनों के साथ साथ केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह और केंद्र सरकार के विभिन्न विभागों के प्रतिनिधि मंडलों ने भाग लिया। इस मीटिंग में क्या क्या हुआ, कौन कौन से मुद्दों के ऊपर मुहर लगी, कौन कौन से मुद्दे खारिज किए गए, इसके मिनट्स केंद्र सरकार की तरफ से जारी कर दिए गए और इसको सभी पेंशन भोगी संगठनों के प्रतिनिधियों को भेज दिया गया है और सभी पेंशन भोगियों को इसके बारे में अवगत कराने के लिए निर्देश दिए गए हैं। इस बैठक में पेंशन भोगी संगठनों की विभिन्न मांगों के ऊपर चर्चा की गई और इसमें से कुछ मुद्दों को माना गया और कुछ मुद्दों के ऊपर पुनः विचार करने की सहमति बनी, साथ ही कुछ मुद्दों को खारिज कर दिया गया। तो चलिए विस्तार में जान लेते हैं कुछ खास मुद्दों के बारे में जिन पर केंद्र सरकार के विभिन्न मंत्रालयों ने क्या निर्णय लिया। पेंशन धारकों का हेल्थ चेकअप। इस बैठक में पेंशन भोगी संगठनों ने मांग किया था कि पेंशन भोगियों के लिए आवधिक हेल्थ चेकअप छह महीने में या साल में एक बार आयोजित किया जाए। पेंशन भोगी संगठनों ने समय समय पर हेल्थ चेकअप करने की मांग की थी।
इस पर स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के प्रतिनिधियों ने बताया कि पेंशन भोगियों को साल में एक बार हेल्थ चेकअप कराने की छूट दी जाती है। हेल्थ चेकअप कराने के इच्छुक पेंशन भोगी सीजीएचएस से सूचीबद्ध अस्पताल में चेकअप के लिए सीजीएचएस वेलनेस सेंटर के सीएमओ से रेफरल ले सकते हैं। सीजीएचएस वेलनेस सेंटर के सीएमओ बिना किसी शिकायत के चेकअप के लिए मंजूरी देंगे। अगर इससे संबंधित किसी पेंशन भोगी को कोई भी शिकायत है तो वे लोकल एडवाइजरी कमेटी के समक्ष अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। पैंसठ साल से मिले पाँच परसेंट अतिरिक्त पेंशन का फायदा। पेंशन भोगी संगठनों ने मांग उठाया था कि पेंशन भोगियों की पेंशन में अतिरिक्त पेंशन बढ़ोतरी का फायदा पैंसठ साल से ही दिया जाए। पैंसठ साल पर पाँच परसेंट, सत्तर साल पर दस परसेंट, पचहत्तर साल पर पंद्रह परसेंट और अस्सी साल पर बीस परसेंट इस प्रकार से एडिशनल पेंशन का फायदा दिया जाए। हर पाँच साल पर पाँच परसेंट की बढ़ोतरी किया जाए। इस पर डीओपीडब्ल्यू के जॉइंट सेक्रेटरी ने बताया कि इस मुद्दे के ऊपर डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर का सुझाव मांगा गया था। इस पर उन्होंने कहा कि अगर यह प्रपोजल स्वीकार किया जाता है तो सरकार की फाइनेंशियल कंडीशन बिगड़ सकती है। साथ ही राज्य सरकारों के पेंशन भोगी भी इस तरह की डिमांड रखेंगे, जिसकी वजह से वित्तीय बाधाएं आ सकती है, इसलिए इसको स्वीकार नहीं किया जा सकता। जॉइंट सेक्रेटरी के इस दलील के बाद पेंशन भोगी संगठनों ने इस मांग के ऊपर फिर से विचार करने का अनुरोध किया। फिलहाल यह मामला अभी विचाराधीन है। एफएमए में बढ़ोतरी। नॉन सीजीएचएस एरिया में रहने वाले पेंशन धारकों के फिक्स मेडिकल अलाउंस में बढ़ोतरी का भी मुद्दा इस बैठक में उठाया गया। फिक्स मेडिकल अलाउंस अभी एक हजार रुपये है, जिसमें बढ़ोतरी किए जाने की मांग की गई थी। पेंशन भोगी संगठनों का कहना था कि मात्र एक हजार रुपये में दवाओं की जरूरतें पूरी नहीं की जा सकती, इसलिए इसको तत्काल एक हजार रुपये से बढ़ा के तीन हजार रुपये किया जाए। इस पर स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के जॉइंट सेक्रेटरी ने कहा कि इस मुद्दे का परिरक्षण budget division of department of economic affair एवं डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर के साथ किया गया और यहां पर इनका कहना है कि सात एच सी पी सी की सिफारिश के अनुसार एक जुलाई 2017 से फिक्स मेडिकल अलाउंस एक हजार रुपये सुधारित किया गया है। ऐसे में फिर से इसको बढ़ाने के ऊपर सरकार का विचार नहीं है। फिर भी पेंशन भोगी संगठनों ने इसके ऊपर पुनर्विचार करने की मांग की। फिलहाल यह मामला अभी विचाराधीन है। फैमिली पेंशन धारकों के लिए फिक्स मेडिकल अलाउंस की मंजूरी।
यहाँ पर पेंशन भोगी संगठनों ने रेलवे बोर्ड के प्रतिनिधियों से मांग किया कि जिनको फैमिली पेंशन मिलती है ऐसे विधवा, तलाकशुदा और अविवाहित बेटियों को भी फिक्स मेडिकल अलाउंस का फायदा दिया जाना चाहिए। रेलवे बोर्ड इस तरह का फायदा उनको नहीं देती है। ऐसे में रेलवे बोर्ड इसके ऊपर तत्काल विचार करें और उनको फिक्स मेडिकल अलाउंस का फायदा देने का आदेश जारी करें। इस पर रेलवे बोर्ड ने कहा कि फिक्स मेडिकल अलाउंस और आरएलएचएस यानी रेलवे हॉस्पिटल का फायदा पेंशन धारकों के साथ ही साथ सभी फैमिली पेंशन भोगियों को दिया जाता है। अब रेलवे ने एक आदेश जारी किया है और पेंशन पाने वाली ऐसे विधवा, तलाकशुदा और अविवाहित बेटियों को भी फिक्स मेडिकल अलाउंस और आरएलएचएस का फायदा देने का निर्णय लिया है। रेलवे किराए में पेंशन धारकों सीनियर सिटीजन को मिले छूट। पेंशन भोगी संगठनों ने रेलवे मंत्रालय के प्रतिनिधियों से डिमांड किया कि रेलवे किराए में पेंशन धारकों को जो पहले की तरह छूट मिलती थी, वह छूट फिर से बहाल किया जाए। इस पर रेलवे मंत्रालय ने कहा कि रेलवे विभाग यात्रियों को रेलवे किराए में लगभग उनसठ हजार आठ सौ सैंतीस करोड़ की छूट देता है। अगर प्रति व्यक्ति देखा जाए तो तिरपन परसेंट की छूट रेलवे यात्रा में दी जाती है। दिव्यांग यात्रियों, विद्यार्थियों और रोगियों को छूट का लाभ दिया जाता है। उसके बाद रेलवे प्रतिनिधि ने कहा कि वर्तमान की स्थिति में पेंशनधारकों और सीनियर सिटीजन के लिए रेलवे किराए में छूट को फिर से बहाल नहीं किया जाएगा। 30 जून 31 दिसंबर को रिटायर कर्मियों को एक इंक्रीमेंट का फायदा। इस बैठक में नोशनल इंक्रीमेंट का मुद्दा भी उठाया गया। पेंशन भोगी संगठनों ने कहा कि ऐसे कर्मचारी एक साल की अवधि पूरी करते हैं, इसलिए उनको 1 जुलाई 1 जनवरी के इंक्रीमेंट का फायदा देना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने भी अपने फैसले में ऐसे कर्मचारियों के पक्ष में फैसला दिया था। इस पर डॉप्ट के प्रतिनिधियों ने कहा कि सरकारी कर्मचारी को वेतन वृद्धि की तारीख पर सेवा में होना चाहिए। उन्होंने आगे कहा कि इस मौजूदा नियमों में संशोधन करने की मांग की गई थी और इस मुद्दे को डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर के साथ उठाया गया था। अब इस मुद्दे को लेकर अटॉर्नी जनरल के साथ पुनः विचार किया जाएगा और जल्द ही इंक्रीमेंट देने का आदेश जारी किया जाएगा। आदेश की प्रति डाउनलोड करें। कम्यूटेशन बहाली हो 12 साल पर। पेंशन भोगी संगठनों ने केंद्र सरकार से डिमांड की कि गुजरात सरकार ने कम्यूटेशन बहाली को 15 साल से घटाकर 13 साल किया है। वहीं पर पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट ने भी 10 साल 8 महीने के बाद रिकवरी न करने का आदेश जारी किया है। ऐसे में बहुत सारे पेंशन भोगी इस कोर्ट केस का हवाला देकर इस मामले में केस दायर कर सकते हैं।
ज्यादा केस होने पर न्यायालय पर बोझ पड़ेगा और पेंशन भोगियों को वित्तीय नुकसान भी होगा। उसको देखते हुए कम्यूटेशन बहाली 12 साल करने का सर्वसाधारण आदेश जारी किया जाए। इस पर केंद्र सरकार डॉट सचिव ने बताया कि इसके ऊपर विचार किया जा रहा है और जल्द ही इसके ऊपर निर्णय लिया जाएगा।